हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए आईब्रोज, अपर लिप्स, फोरहेड की वीडियो लेके आई हूँ, जो मैं घर पे खुद करूँगी। वैक्स से मैं यहाँ पे करूँगी इसको। आप भी इस मेथड से अपनी आईब्रोज, अपर लिप्स, फोरहेड घर पे खुद कर सकते हैं। क्या होता है, जब इमरजेंसी होती है, कहीं हमें जाना होता है तो हम सैलून नहीं जा पा रहे हैं, तो आप ऐसे करके आईब्रोज कर सकते हो। यहाँ पे देखना, मैं पेंसिल से मैंने अपनी प्रॉपर शेप बना ली है। इससे क्या होता है, जब भी हम वैक्स करेंगे आईब्रोज में तो हमारी जो वैक्स है इस लाइन से नीचे या ऊपर नहीं, नीचे नहीं जाएगी, क्योंकि वहाँ पे अगर आईब्रोज में वैक्स आएगी तो वहाँ से हेयर निकलने के चांसेस होते हैं। तो ऐसे करके आप अपनी एक लाइन बना लेना, जिससे आप उस लाइन से नीचे आपकी स्ट्रिप नहीं आएगी। तो ऐसे करके आप पेंसिल की सहायता से जैसा आपको शेप चाहिए उस हिसाब से, जितनी आपको थिक या पतली चाहिए इस हिसाब से आप बना सकते हो अपनी शेप। और फिर यहाँ पे आप क्या करना, अपने आईब्रोज पे पाउडर लगा लेना, क्योंकि मॉइस्चर होता है तो वैक्स नहीं निकल पाती है। अच्छे से आप पाउडर लगाएंगे। और उसके बाद आपको क्या करना है, जो नाइफ जिससे आप वैक्स लगा रहे हो वो थोड़ी सी पतली होनी चाहिए, मोटा नहीं होना चाहिए। मोटा नाइफ, उससे क्या होगा, हमारी आईब्रोज के हेयर में वैक्स चली जाएगी। तो आप यहाँ पे पतली सी नाइफ लेना, ईयरबड्स भी आप ले सकते हैं। और आइसक्रीम स्टिक अगर पतली है तो उससे आप यहाँ पे अप्लाई करेंगे वैक्स। देखें मैं कैसे कर रही हूँ। पहले नीचे की तरफ मैं लगा रही हूँ, नीचे की तरफ बहुत सारे हेयर होते हैं, तो ऐसे करके आप वैक्स लगाएंगे यहाँ पे। और जब वैक्स लगाएंगे तो स्ट्रिप को अपोजिट साइड से खींचेंगे। स्ट्रिप भी मैंने घर पे खुद बनाई है, वैक्स भी खुद बनाई है। इसकी वीडियो मेरी आप देख सकते हैं कैसे मैंने बनाया है। ये देखिए, बहुत अच्छे से निकल जाती है, यहाँ पे हेयर बहुत अच्छे से रिमूव हो जाते हैं। ये देखिए, बहुत इजीली रिमूव हो रहे हैं। तो ऐसे ही आपको भी आईब्रोज करनी, नीचे की तरफ जो मैं वैक्स लगाई है ऐसे ही खींचना है। और फिर आप ऊपर की साइड, ऊपर से आप नाइफ को लगाएंगे ऐसे। फिर देखिए आप स्ट्रिप को आराम से रखना, कोई जल्दी मत करना इसमें, क्योंकि स्ट्रिप अगर एक बार रख दिया आपने फिर खींचोगे तो आपकी आईब्रोज के हेयर जहाँ जहाँ आपने रखा है वो निकल जाएंगी। तो इसलिए ध्यान रखना इसका कि आपका जो स्ट्रिप है आईब्रोज में ना आए, आईब्रोज से ऊपर आए। ऐसे करके आप यहाँ पे आईब्रोज कर सकते हैं।
मैं यहाँ पे अपर लिप्स कर रही हूँ। आप यहाँ पे पाउडर अप्लाई करना है आपको अपर लिप्स में। बहुत अच्छे से पाउडर अप्लाई कर लेना ताकि मॉइस्चर ना आए। इसके बाद आपको वैक्स लगानी है। वैक्स बहुत ज़्यादा गर्म मत लेना, क्योंकि गर्म लग आप पहली बार कर रहे हैं तो गर्म से क्या होगा, स्किन जल जाएगी। तो आप इसका ध्यान रखना, थोड़ी सी ठंडी रखना, ज़्यादा ठंडा मत रखना। फिर स्ट्रिप लगा के हल्का सा स्ट्रिप को प्रेस करना फिंगर से और उसको स्पीड से खींचना है। ज़्यादा पेन नहीं होता है, बिल्कुल भी पेन नहीं होगा आपको। बहुत अच्छे से आप कर पाएंगे। थोड़ी आराम आराम से करना शीशे में देख के। देखिए सेंटर पार्ट में कर रही हूँ। आपको छोटे छोटे पार्ट करके अपर लिप्स करना है, एक बार में पूरे अपर लिप्स पे मत लगाना। पहले एक साइड का, फिर सेंटर, फिर दूसरे साइड पे जाना है। ग्रोथ नीचे को है इसलिए मैं नीचे को वैक्स लगा रही हूँ और ऊपर की तरफ खींच रही हूँ, इसका ध्यान रखना। और टंग लगाते हुए आप अपने अपर लिप्स को करेंगे। बहुत अच्छे से रिमूव हो जाते हैं यहाँ पे हेयर। देखिए बहुत अच्छे से क्लीन हो गया है। अब मैं यहाँ पे आपको साइड लॉक करते हुए दिखाऊंगी, साइड लॉक कैसे करते हैं। एक्चुअली मैंने अभी अभी साइड लॉक आईब्रोज करी है तो ज़्यादा हेयर ग्रोथ नहीं है। मैं आपको बता रही हूँ कि कैसे आपको करना है, तो इसी मेथड से आप अपनी eyebrows, upper lips and side lock chin कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में जब फुल ग्रोथ होगी तो मैं आपको ज़रूर इसकी वीडियो दूंगी। ये देखिए नीचे की तरफ आपको लगाना है क्योंकि नीचे की तरफ ग्रोथ रहती है। बहुत अच्छे से आप लगा लेना। फिर स्ट्रिप रख के प्रेस कर लेना और नीचे से भी आप इसको स्ट्रेच करके करते हुए खींचना है। ये देखिए अब हम For Head करेंगे। पाउडर लगाना है सबसे पहले, फिर आपको वैक्स लगाना है। ध्यान रखना वैक्स लगाते समय कि जहाँ को आपकी हेयर ग्रोथ है उसी साइड को आपको वैक्स लगानी है, अपोजिट साइड में खींचनी है। छोटे छोटे पार्ट करके आप यहाँ पे वैक्स करोगे, क्योंकि एक बार में अगर For Head पे, पूरे For Head पे आपने वैक्स लगा दी तो आपको फिर दिक्कत आ जाएगी कैसे करना है। तो छोटे छोटे पार्ट करके करो, ज़्यादा इजी रहेगा। ये देखिए अपोजिट साइड पे खींच रही हूँ मैं, बहुत अच्छे से यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। ये देखिए फिर सेकेंड पार्ट लिया है मैंने। यहाँ जो स्ट्रिप ली है एंड वैक्स, ये मैंने घर पे बनाया है। अगर आपको वैक्स एंड स्ट्रिप बनाना सीखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक है, आप वहाँ से देख सकते हैं। वहाँ पे आपको वैक्स कैसे बनाते हैं एंड स्ट्रिप कैसे बनाते हैं वो आपको मिल जाएगा और आप खुद वैक्स बना के ये सब कर सकते हैं। देखिए छोटे छोटे हेयर हैं तो आप वैक्स स्ट्रिप से बार बार खींचोगे तो वो अच्छे से रिमूव हो जाएगा। वहाँ पे क्या होगा कि आपको बार बार वैक्स लगाने की ज़रूरत नहीं होगी। और मेरा पूरा क्लीन हो गया है अच्छे से। फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर लाइक एंड शेयर करना एंड कमेंट्स बॉक्स पे ज़रूर कमेंट करना, ताकि आगे भी मैं आपके लिए ऐसी बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगी।